जो लोग जानना चाहते हैं कि Shiba Inu में आगामी दिनों में क्या हो सकता है, Shiba Inu में जो ये रैली आई है उसका कितना इम्पैक्ट आगे और प्राइस के ऊपर पड़ेगा और Shiba Inu यहाँ से कहाँ जा सकता है, तो मैं आपको बता दूं कि October के करीब आने पर Shiba Inu की कीमत यहां पर तीन गुनी होने के प्रेडिक्ट यहां पर आ चुके हैं, जिसमें Shiba Inu अपना ऑल टाइम हाई के करीब यहां पर Shiba Inu पहुंचेगा और उसको यहां पर तोड़ भी सकता है। तो आइए देख लेते हैं किस टाइप से यहाँ पर चीज़ें होगी। और डेफिनेटली यहाँ पर अगर तीन गुना हुई तो ऑब्वियसली यार ऑल टाइम हाई तो यहाँ पर टूटेगा ही टूटेगा, क्योंकि ऑल टाइम हाई के लिए मात्र यहाँ पर नब्बे परसेंट के प्रॉफिट की ज़रूरत है, जो कि Shiba Inu पॉसिबल है कि यहाँ से पूरा कर सकता है। अगर हम आज के कंडीशन में बात करें तो Shiba Inu से ऐसी एक्सपेक्ट अभी तक किसी ने नहीं की थी, लेकिन उम्मीदों पर खरा उतरा है। यानी कि एक चीज़ तो स्पष्ट है कि Shiba Inu से जो हम उम्मीद रखते हैं उस उम्मीद के ऊपर Shiba Inu कहीं ना कहीं कामयाब होता हुआ दिखता है और यही उम्मीद आगे भी इसके ऊपर बनी हुई है, क्योंकि कम्युनिटी सेंटीमेंट अठासी परसेंट है। अगर आप मीम कॉइन को छोड़ के किसी दूसरे कॉइन पर जाओ तो इस टाइप से कम्युनिटी सेंटीमेंट आपको देखने को नहीं मिल रहा है, कुछ एआई कॉइन या गेमिंग टोकन को छोड़ दे तो। और ये बात साबित होती है कि Shiba Inu से कम्युनिटी का काफ़ी उम्मीदें हैं जो फुलफिलमेंट होती हुई दिख रही है। तो एंड तक वीडियो वॉच करना, October से क्या उम्मीद कर रहे हैं इसी के ऊपर यहाँ पर बताया गया है कि verse of price tripling as October nears. अब October क्यों बोला जा रहा है, क्योंकि October कहीं ना कहीं अप रहने वाला है, इसलिए अप टू October यहाँ पर बोला जा रहा है। और वीडियो पसंद आए तो चैनल के साथ जुड़ जाना सब्सक्राइब करके। शुरुआत हम इसी न्यूज़ से करते हैं। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो Shiba Inu could triple price this October with project suggestion surge of over 283% से अधिक बढ़कर 0.40 के साथ 75 के आसपास शिबा की प्राइस जो है पहुंच जाएगी। अब यहाँ पर ये October से ही उम्मीद है, क्योंकि अभी सितंबर से हमने जिस टाइप की एक रैली देखी है तो October से हम ये उम्मीद कर सकते हैं। बट अभी नवंबर, दिसंबर और फिर उसके बाद 2025 बाकी है, जिसमें हम बुल रन की असली सवारी देखेंगे। क्योंकि अभी तो हम देख पा रहे होंगे तो बिटकॉइन ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, लेकिन Shiba Inu और अल्ट कॉइन में इन्वेस्टमेंट आना चालू हो चुका है इस लिहाज से कि यार ये करोड़पति बनाएंगे। और देखिए अगर भरोसा रखते हैं तो ऑब्वियसली कॉइन बढ़ता है, क्योंकि इन्वेस्टर जब एक टाइप से सोचते हैं, एक टाइप से भरोसा करते हैं, तो एक टाइप से इन्वेस्ट भी आता है। और चीज़ें क्या है उसी टाइप से बढ़ती है ना। जब एक टाइप की चीज़ें होती है तो ऑब्वियसली एक टाइप का ही रिजल्ट मिलता है। और ये अल्ट कॉइन और ख़ासकर मीम कॉइन ने कॉइन ने दिखा दिया है, क्योंकि हर कोई हर किसी को करोड़पति बनना है। करोड़पति बनना है तो वो जाके बिटकॉइन में तो इन्वेस्ट करेगा नहीं, वो किस में करेगा, वो छोटे कॉइन में करेगा, यानी कि अल्ट कॉइन में करेगा। अब जब वो देखता है कि अल्ट कॉइन में इन्वेस्ट किस कॉइन में ज़्यादा आ रहा है, तो वो देखता है कि यार सभी मीम कॉइन में अच्छा खासा इन्वेस्ट आ रहा है, यानी कि यही बढ़ रहे हैं। क्योंकि देखिए इन्वेस्ट आएगा तो ऑब्वियसली वो पंप होंगे, रिटर्न निकालेंगे। तो इन्वेस्टर जो लोग पीछे आते हैं वो भी उन्हीं अल्ट कॉइन में दाव लगाते हैं। तो एक जैसे माइंडसेट की मदद से हम शिबा से और दूसरे मीम कॉइन अल्ट कॉइन से उम्मीदें कर रहे हैं। अगर यहाँ पर हम देखें तो वही चीज़ें बताई गई है कि जैसे जैसे October नज़दीक आ रहा है, लोकप्रिय प्रेरित Shiba Inu एक महान प्राइस के कगार पर हो रहा है और शिब समुदाय उत्साह से भर गया है, क्योंकि जिस टाइप से चीज़ें घटी हुई है यार, उत्साह तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। और क्रिप्टोरेक के इतिहास के अनुसार अनुमानों से पता चलता है कि आने वाले महीनों में शिब की कीमत में तीन गुना तक वृद्धि हो जाएगी। और एक आंकड़ा निकला है जो वर्ष के समय दो सौ तिरासी परसेंट का प्रभावशाली रिटर्न दिखाएगा, जो 10 परसेंट से अधिक के औसत रिटर्न से यहाँ पर आगे बढ़ेगा। इसमें बताया गया है आगे कि वास्तविकता यहाँ है कि दूसरी सबसे बड़ी मीम क्रिप्टो करेंसी ने ऐतिहासिक तौर पर October के 30 दिनों के भीतर मूल्य में बढ़ोतरी देखी है, क्योंकि ये हिस्ट्री रही है। पिछली बार भी हिस्ट्री रही है कि October में Shiba Inu में ज़बरदस्त जो है उछाल देखने को मिला था और वही चीज़ें यहाँ पर होती हुई दिख रही है, यानी कि इस बार भी वही उम्मीद Shiba Inu से हो रही है। यहाँ पर चीज़ें और ये बताते हैं आगे कि इस महीने के लोकप्रिय रूप से October के रूप में जाना जाता है, क्योंकि October October हो चुका है और इस क्षेत्र में संभावित पॉजिटिव प्राइस आंदोलन के लिए ही जाना जाता है और इसीलिए October को October कहा जाने लगा है। और Shiba Inu पिछला व्यवहार इसका समर्थन में रहा है और काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दिया है। और बताया गया है कि तीन साल पहले की बात करें, जब शिबा ने पहली बार क्रिप्टो स्पॉटलाइट में स्पॉटलाइट में जगह बनाई थी, तो October में टोकन में 833% तक का सर्ग देखा गया था, पंप देखा गया था। और यहाँ पहले से ही छः महीने पुराना था, मतलब उस टाइम क्या है Shiba Inu नया नया लॉन्च हुआ था, उसके बावजूद October महीने से हमने काफ़ी अच्छा जो है प्रॉफिट निकाल के देखा था, निकलते हुए देखा था इस October महीने से, क्योंकि प्राइस यहाँ से सीधे यहाँ पहुँच गई थी, जो कि छः महीना पुराना कॉइन था मार्केट में, लेकिन प्राइस यहाँ से यहाँ पहुँची था। October में मार्केट ने सस्टेन यहाँ पर किया था, मेरे माउस को देख लेना। उसके बाद फिर नवंबर और दिसंबर और जनवरी फरवरी जाते जाते तो मार्केट ने तूफान मचा दिया था, October में ही तूफान मचा दिया था यार। तो यही रैली यहाँ पर देखने को मिलेगी। और पिछली बार क्या हुआ था कि October में ही जितना भी प्रॉफिट देना था, ये देखो अगर माउस को देखोगे तो October में ही पूरा बढ़ गया था जितना भी बढ़ना था। उसके बाद तो October से तो गिरने लग चुका था मार्केट। हालांकि इस बार बुल रन की शुरुआत थोड़ी लेट हुई है। ये देखिए अट्ठाईस October का हाईएस्ट स्कोर है, ये जो एटीएच बना हुआ है ये अट्ठाईस October का। तो इस बार भी वही स्थिति बन रही है, इसीलिए सितंबर में जितना भी बढ़ना है बढ़ेगा और October में एक नया हाई की तरफ जाएगा। और बताया गया है कि पहले से ही छः महीने पुराना था और अगले अगले महीने इसमें शानदार नहीं रहे, फिर भी सकारात्मक तो नोट पर समाप्त हुआ था और बाईस तेईस के October में भी कहीं ना कहीं उछाल ही देखने को मिला था। तो ये बात साबित होती है कि इस बार तो वैसे ही यार बुल रन के हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो बुल रन के साथ साथ Shiba Inu कितना खासा बढ़ेगा।
क्योंकि 21 में बढ़ा था, 22-23 में मार्केट डाउन था, उसके बावजूद मार्केट ने पंप निकाला था, प्रॉफिट में ही रहा था। तो अब तो यार बुल रन की सवारी है ना। इसमें बताया गया है ऐतिहासिक मिसालों को देखते हुए पेचीदा सवाल है कि क्या October 24 भी ऐसा ही करेगा। क्रिप्टो अक्सर भविष्य के मुश्किलों पर डिपेंड करती है और कहा गया है कि तीन महीने के अच्छे प्रदर्शन के हिसाब से ये भी काफ़ी अच्छा महीना रहेगा। और इसमें काफ़ी उत्साह बताया गया है कि Shiba Inu अपना ऑल टाइम हाई के करीब यहाँ पर पहुँचेगा और पिचहत्तर के लेवल को ट्रिपल तीन गुना वृद्धि के साथ अचीव कर लेगा। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये लेवल बहुत जल्दी अचीव होने वाला है। आप Shiba Inu से एक तरीके से एटीएच तोड़ते टूटते हुए देखोगे और जिस टाइप से एक्सपेक्टेशन है ऑब्वियसली मार्केट इस लिहाज से यहाँ पर बढ़त बनाएगा, क्योंकि बड़े संकेत इसी ओर इशारा कर रहे हैं। ये जो रैली आई थी ना, इस रैली ने और फरवरी की रैली ने Shiba Inu के लिए एक बात तो साबित कर दी कि इन्वेस्टर एक मौके की तलाश में है। इन्वेस्टर अब स्मार्ट हो चुके हैं, Shiba Inu में उसी टाइम इन्वेस्ट करते हैं जब इसको लगता है कि Shiba Inu में अब पंप आ सकता है। और यहाँ पर वही चीज़ें हुई है। फरवरी में क्या हुआ था कि हाल्विंग हुई थी, हाल्विंग 20 अप्रैल को होना थी, तो हाल्विंग से पहले लोगों ने इन्वेस्ट किया था क्योंकि कुछ नए लोग और कुछ ऐसे गलतफहमी के शिकार थे, उनको ये पता था कि जैसे ही हाल्विंग होगी पहले दिन से ही मार्केट बढ़ने लग जाएगा, बिटकॉइन बढ़ने लग जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं होता है, हर बुल रन छः महीने का इंतजार करता है। तो यहाँ पर भी वही हुआ है, लेकिन इन्वेस्टरों ने वहीं से फरवरी से ही पैसा लगाना शुरू कर दिया था। ऑब्वियसली मार्केट बड़ा पंप हुआ, फिर मार्केट गिरा भी सही, इस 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 टाइम मार्केट क्रेज भी हुआ और छः महीने इंतजार करने के बाद जाके अब जाके मार्केट ने वापस यहाँ से बाउंस बैक किया है। तो यहाँ पर चीज़ें स्पष्ट है। अब दूसरा यहाँ पर एक और इन्वेस्टरों का मत है कि अब छः महीने हो चुके, अब मार्केट बढ़ेगा, तो अब वापस इन्वेस्टरों का भरोसा शिबा के ऊपर पड़ा है। तो कहने का मतलब सिंपल है कि Shiba Inu के ऊपर विश्वास तभी आ रहा है जब इसमें कुछ न कुछ एक इवेंट की तैयारी होती है, जैसे लाइक बुल रन, अब जाके एक इवेंट की तैयारी हो रही है क्योंकि हाल्विंग को छः महीने हो चुके हैं, उधर हाल्विंग होने वाली थी उससे पहले एक इवेंट हम कह सकते हैं। तो यहाँ पर वही चीज़ें बन रही हैं और इस लिहाज से हम कह सकते हैं कि Shiba Inu से एक्सपेक्ट बढ़ जाते हैं और जब एक जैसी माइंडसेट के साथ आगे बढ़ते हैं तो ऑब्वियसली प्रॉफिट बनता ही बनता है यार, डेफिनेटली बनता है। और इधर अगर हम शिब बिटकॉइन को भी देखें तो बिटकॉइन अभी एक बार बढ़े तो देखो Shiba Inu में कैसा पंप आए। अभी बिटकॉइन बढ़ा ही नहीं है भाई, उसके अलावा अल्ट कॉइन में पैसा आने लग चुका है, मीम कॉइन में इन्वेस्ट होने लग चुका है। अभी बिटकॉइन जब बढ़ेगा तब कितना पैसा आएगा यार, आप सोच भी नहीं सकते। अनएक्सपेक्टेड रिटर्न की मार्केट से उम्मीद कर सकते हैं। तो I hope ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं किसी नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर देना। नमस्कार।